नमस्कार दोस्तों, मैं हूं CA NIKHIL GUPTA और आज GST में बहुत इंपॉर्टेंट काम करने वाले हैं। हम Fraud suppliers को पकड़ेंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, ये वो लोग हैं जो आपको रेपुटेशन लॉस देते हैं, फाइनेंशियल लॉस देते हैं, आपसे पैसा ले लेते हैं लेकिन गवर्नमेंट को जमा नहीं करते हैं, और इनकी वजह से हमें बहुत सारे हैरेसमेंट, बहुत सारे लिटिगेशन झेलने पड़ते हैं। हमारा आईटीसी डिसअलाउ हो जाता है, हमारे ऊपर पेनल्टी इंपोज होती है और हमें बहुत सारा हैरेसमेंट झेलना पड़ता है। फ्रेंड्स, कहीं ना कहीं ये जिम्मेदारी वैसे गवर्नमेंट की थी कि वो fake suppliers को, Fraud suppliers को पकड़े, लेकिन अब क्योंकि जिम्मेदारी आपके ऊपर आ गई है, रिसिपिएंट के ऊपर आ गई है, तो ये पूरा प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा कि हमें Fraud suppliers को कैसे पकड़ना है। और आज के टाइम में, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के टाइम में ये प्रोसेस बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि आप बहुत सारे ऐसे प्लेटफॉर्म्स पे डील कर रहे हैं जहाँ पे आप कभी सप्लायर से मिलते ही नहीं है। से फॉर एग्जाम्पल, आप इंडिया मार्ट से डील कर रहे हैं, फ्लिपकार्ट से डील कर रहे हैं, अमेजन से डील कर रहे हैं, या फिर आप ऐसे बिजनेस में जहाँ पे मिडिल मैन एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, आपको सप्लायर की कोई डिटेल ही नहीं है। तो ऐसे में ये जरूर है कि आप अपने सप्लायर की केवाईसी, जी हाँ, know your client, know your customer, in the same way आप अपने सप्लायर की भी केवाईसी जरूर कर लीजिए, ताकि आपको पता रहे ये व्यक्ति कैसा है, how is this person, और इससे ट्रेड करना या इससे बिजनेस करना मेरे लिए सही रहेगा या नहीं। तो फ्रेंड्स, ये बहुत सिंपल प्रोसेस है जो मैं आज आपको समझाऊंगा और इसकी पूरी डिटेलिंग हम समझते हैं। आइए। So friends, the most important question is how do I know if my supplier is fraudulent. जी हाँ फ्रेंड्स, ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि आपका सप्लायर फ्रॉडुलेंट है या नहीं है। अब अगर हमें ये पता करना है कि वो फ्रॉडुलेंट है या नहीं है तो उसके कुछ स्टेप्स हैं, लेकिन सबसे पहले हमें ये पता करना है कि इसको आइडेंटिफाई करने की जरूरत क्यों है। Whether a supplier is fraudulent or not, why do we need such identification? इसका जवाब मैं आपको दूंगा। सबसे पहला है to avoid unnecessary notice and harassment from the department. अगर आप किसी Fraud supplier से डील कर रहे हैं तो आपके पास नोटिस आएंगे, डिपार्टमेंट आपको बुलाएगा, पूछेगा। अगर वो ये समझता है कि आप कॉकस के पार्ट हैं और वो लार्ज कॉकस है तो आपको जेल भी हो सकती है। सेकंड, अब फ्रेंड्स, डिपार्टमेंट ने ये जिम्मेदारी हमारे ऊपर दी है कि सप्लायर ने टैक्स पे कर दिया हो, मींस हम अपना आईटीसी तभी ले पाएंगे, मींस आपका आईटीसी तभी है जब सप्लायर पेज टैक्स। अगर सप्लायर टैक्स पे नहीं करता है तो हम आईटीसी नहीं ले पाएंगे। और जो प्रपोज अमेंडमेंट है, जो कि अभी जब भी नोटिफाई होगा तब से वो इंप्लीमेंट हो जाएगा, उसमें बोला गया है कि अगर आप के जो टू बी में जो डिटेल्स आ रही हैं आप उसी का आईटीसी ले सकते हैं। अगर आपके टू बी में कोई डिटेल नहीं आ रही है तो आप उसका आईटीसी नहीं ले सकते। It means कि सप्लायर ने आपको माल तो बेच दिया, लेकिन उसने आपसे टैक्स के पैसे लेने के बाद उस टैक्स को जमा नहीं कराया, जमा नहीं कराएगा तो वो आपके टू बी में रिफ्लेक्ट नहीं होंगे, और टू बी में अगर रिफ्लेक्ट नहीं होगा तो आप ऐसे अमाउंट का आईटीसी नहीं ले सकते। Then to avoid penalties, friends, अगर आप फेक आईटीसी ले लेते हैं, मींस आपने तो जेन्युइनली एक्ट किया है, लेकिन सप्लायर ने आपको आईटीसी ट्रांसफर नहीं किया, means he has not paid his tax, it means you are claiming fake ITC, आप गलत आईटीसी क्लेम कर रहे हैं और आप लड़ते रहिए, झगड़ते रहिए, कोई दिक्कत नहीं है, department is not going to accept it. आपको डिपार्टमेंट 74 का नोटिस भेजेगा, 122 का नोटिस भेजेगा, आपके गुड्स का हो सकता है कॉन्फिस्केशन भी हो जाए, अगर बड़ा अमाउंट है तो कॉन्फिस्केशन भी हो सकता है, और जो पेनल्टी है वो मिनिमम 100% ऑफ द टैक्स तो है ही, बाकी जो हैरेसमेंट है फ्रेंड्स उसके बारे में आपको बता नहीं सकता, इसलिए अपने सप्लायर को जरूर पहचानिए कि वो किस तरीके का है। Then lastly to avoid cancellation of registration, अगर आप किसी फेक सप्लायर के साथ डील करते हैं और लार्ज, आपने लार्ज डीलिंग है तो आपका रजिस्ट्रेशन भी कैंसिल हो सकता है। आप तो उसको पेमेंट करते आ रहे हैं, आप उसको you are paying for the goods, you are paying for the tax, but he is not paying the tax to the government. यहाँ पे फ्रेंड्स आप फंसते हैं, इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Again I am emphasising on this fact कि आप अपने सप्लायर का केवाईसी जरूर कर लीजिए। अब फेक सप्लायर होता कैसा है, मैंने एक लिस्ट बनाई है, हालाँकि this is not a exhaustive और conclusive list, it is inclusive list, और इसमें और भी पॉइंट्स आ सकते हैं। और ऐसा नहीं है कि अगर इन पॉइंट्स में आपका सप्लायर फॉल कर रहा है तो वो फ्रॉड ही है, ये मेरा कहने का बिल्कुल भी मतलब नहीं है। लेकिन हाँ, कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं वो मैं आपको बताना चाहता हूँ। फ्रॉड, फेक सप्लायर्स जो होते हैं, फ्रॉडुलेंट होते हैं, उनके कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं। वो अपना रजिस्ट्रेशन बदलते रहते हैं। आज राम के नाम से रजिस्ट्रेशन है, कल श्याम के नाम से ले लिया, या एक्स के नाम से, वाई के नाम से, जेड के नाम से, they keep on changing their registration. Then they are not particular in filing their three B returns. अब जीएसटी आर वन फाइल करके आप आईटीसी तो ट्रांसफर कर देते हैं, आपको supplier GST one return file करेगा, आपको दिखेगा, but he is not paying tax, means वो जीएसटी आर थ्री बी फाइल नहीं करता। Then आपको पता ही नहीं है, लेकिन उसका GST कैंसिल हो चुका है, सस्पेंड हो चुका है, उसने खुद करा दिया है या डिपार्टमेंट ने कर दिया है, आपको पता नहीं। वो आपको GST नंबर दे देता है, उसको इनवॉइस दे देता है, उस GST इनवॉइस के बेस पे आप उसका पेमेंट कर देते हैं, but later on you find that his registration is already cancelled, then what to do?
नेक्स्ट, उसकी ई वे बिल की फैसिलिटी को डिपार्टमेंट ने ब्लॉक कर रखा है। अब अगर वो G S T R three B file नहीं करेगा तो अब ये नया कंसेप्ट है, रूल 59 सब रूल 6 है, जिसमें डिपार्टमेंट कहता है कि अगर आपने दो थ्री बी फाइल नहीं किए <clears throat> तो हम आपका G S T R e way bill की जो फैसिलिटी है उसको हम ब्लॉक कर देंगे। वो चेक करना बहुत ज़रूरी है। Then पता चलता है कि आप बड़े बिजनेसमैन हैं, वो आपको 1 C R, 2 C R, 5 C R का इनवॉइस इशू कर रहा है, लेकिन खुद का कोई टर्नओवर था ही नहीं। नेक्स्ट, वो अपने रजिस्टर्ड प्लेस ऑफ बिजनेस से इनवॉइस इशू नहीं करता, मींस जहां का उसने रजिस्ट्रेशन लिया है वो वहां से इनवॉइस इशू नहीं करता। Friends, this is very important. आपको लग रहा होगा बहुत सिंपल कंडीशन है और मैं क्यों चेक करूं कि उसने अगर दिल्ली में करोल बाग से रजिस्ट्रेशन ले रखा है, are you getting my point, अगर उसने करोल बाग से रजिस्ट्रेशन ले रखा है और वो साउथ एक्स से किसी पते से आपको सप्लाई दे रहा है, तो यहाँ पे आप फंसते हैं, क्योंकि डिपार्टमेंट का ये कहना है कि जहां से आपके सप्लायर ने एड्रेस को रजिस्टर कराया है वहीं से उसे इनवॉइस इशू करने हैं। अगर उसकी प्लेस ऑफ बिजनेस करोल बाग में तो उसके इनवॉइस भी करोल बाग से इशू होने चाहिए, उसके इनवॉइस साउथ एक्स से इशू नहीं होने चाहिए। ये एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। नेक्स्ट, अब हम इस प्रोसेस को समझते हैं फ्रेंड्स कि ये पोर्टल पे फैसिलिटेट किया गया है कि आप अपने सप्लायर की केवाईसी कर सकें। उसका एक सिंपल प्रोसेस है, आपको G S T dot G O V dot I N पे जाना है, लॉग इन करना है पहले, <clears throat> उसके बाद में आपको सर्च टैक्स पेयर करना है। इजी प्रोसेस यह है कि आप उसका पैन नंबर डाल दीजिए जो कि अवेलेबल रहता है, आपको उसके सारे GST नंबर मिल जाएंगे। GST नंबर पर क्लिक करिए, आपको उसकी बहुत सारी टेबल मिलेगी। ये मैं आपको लाइव दिखाता हूँ कैसे करेंगे। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम G S T dot G O V dot I N पे लॉगिन करेंगे। यहाँ पर हम अपना लॉगिन आईडी डालेंगे, मीन्स अपनी आईडी मैं यहाँ पे जल्दी से डाल देता हूँ। उसके बाद मैं पासवर्ड डालता हूँ। ये मैंने लॉगिन किया फ्रेंड्स। लॉगिन करने के बाद आपको ये सर्च टैक्स पेयर दिख रहा होगा, इस पर मैंने क्लिक किया। सर्च बाय पैन, अगर मेरे पास उसका GST नंबर है तो मैं उससे भी सर्च कर सकता हूँ, but I will prefer to search by his PAN. ये मैंने क्लिक किया, यहाँ पे मैं उसका पैन नंबर डालूंगा जिसको मेरे को, जिसकी केवाईसी मेरे को करनी है, जिसकी डिटेल मेरे को चाहिए। अब friends now you will see कि उस सप्लायर के जितने भी GST registration है वो मेरे सामने आ चुके हैं।
I can see कि इसने काफ़ी रजिस्ट्रेशंस ले रखे हैं, तकरीबन इंडिया के हर स्टेट में इसके रजिस्ट्रेशन हैं, बल्कि कई स्टेट्स में एक से ज़्यादा रजिस्ट्रेशन ही मेरे को दिख रहे हैं। मैं रैंडमली कोई भी रजिस्ट्रेशन पिक कर सकता हूँ उसकी, या सारे रजिस्ट्रेशन कर, एक एक करके मैं चेक कर सकता हूँ, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे हैं। तो मैं एक महाराष्ट्र वाला रजिस्ट्रेशन इसका चेक करता हूँ, उसमें इसकी कंप्लायंस कैसी है, क्योंकि इसकी जो सप्लाई मेरे पास आने वाली है वो महाराष्ट्र के एड्रेस से ही है। ये क्लिक करने पे मेरे को उसका GST नंबर मिल गया महाराष्ट्र का, और ये अब उसकी डिटेल फ्रेंड्स मेरे सामने खुल गई। यहाँ पे आपके पास लीगल नेम है, ट्रेड नेम है, उसका जुरिडिक्शन आ गया मेरे पास में। फ्रेंड्स ये डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन ये मेरे पास में आ गई कि उसने रजिस्ट्रेशन कब लिया है, और जैसा कि मैं यहाँ पर देख सकता हूँ कि इन्होंने जुलाई से ही इनका रजिस्ट्रेशन है। It means I can I can find out कि हाँ ठीक है, ये एक रेगुलर सप्लायर है। ये आप देख सकते हैं कि वन फर्स्ट ऑफ जुलाई से इनका रजिस्ट्रेशन है। उसके बाद में मैं ये चेक करूँगा, ये लिमिटेड कंपनी है, रेगुलर टैक्स पेयर है, एक्टिव हैं, and if I can see इनका स्लैब, इनका स्लैब भी बड़ा है। स्लैब is जो उनका टर्नओवर है that is more than 500 crore. It means I can see कि ये एक बड़े टैक्स पेयर हैं और अच्छा काम कर रहे हैं। ये कई सारी चीज़ों में डील कर रहे हैं, वो हम देखते हैं। ये इनके प्रोडक्ट्स हैं, डिस्क्रिप्शन है, उसमें ये सारी डिटेल आ रही है कि किस किस चीज़ में डील कर रहे हैं। ये मैं समझ पा रहा हूँ किसी फुटवेयर कंपनी की डिटेल है जिसमें ये डील कर रहे हैं। ये ही इज़ अ ट्रेडर, यहाँ पे प्रोप्राइटर का नाम है, ये मैं डिस्क्लोज नहीं कर सकता इसलिए ये हाइड किया हुआ है। अब friends I will go to his filing table. ये इंपॉर्टेंट है कि ये रिटर्न फाइलिंग में कैसे हैं। ये मैंने यहाँ पे क्लिक किया, ये इनके G S T R one और G S T R three B की, ये G S T R three B की डिटेल आ गई और ये G S T R one की डिटेल है नीचे मेरे सामने। I can see कि he is very regular in filing his returns. September 2021-22 का सितंबर का रिटर्न G S T R one इन्होंने फाइल कर दिया है, I can see that. और थ्री बी इन्होंने अभी अगस्त का फाइल किया है, क्योंकि ये आज मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, अभी हमारे पास टाइम है कि हम सितंबर मंथ का थ्री बी भी फाइल कर सकते हैं। और क्योंकि ये लास्ट रिटर्न है जिससे मैं कोई भी गलतियों को सही कर सकता हूँ, इसलिए लोग बड़े कॉशियसली फाइल कर रहे हैं अपना थ्री बी रिटर्न। तो I can see that he is very regular in filing his G S T R one, G S T R three B return.
नाइन सी जो इनका रिकन्सिलेशन स्टेटमेंट है, ऑडिट है, वो भी इन्होंने रेगुलर फाइल किया हुआ है। And G S T R nine means जो इनका एनुअल रिटर्न है उन्होंने नाइनटीन ट्वेंटी का फाइल कर रखा है। So friends, I can conclude कि ये एक अच्छे टैक्स पेयर हैं और अपनी कंप्लायंस को अच्छे से पूरा कर रहे हैं। सो आई प्रेफर कि मैं ऐसे व्यक्ति से डील करूं। तो this is how you can search a tax payer, उसका प्रोफाइल कैसा है। अब क्योंकि आपने केवल एक पैन नंबर डाल के आपको you are getting his GST number, you are getting his all the registrations. Then friends, इधर मैं अगर इधर क्लिक करता हूं तो प्लेस ऑफ बिजनेस में ये उस पर्टिकुलर पर्सन की प्लेस ऑफ बिजनेस है, ये आप देख सकते हैं। काफ़ी सारी प्लेसेस इन्होंने प्रिंसिपल प्लेस के अलावा एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस इनकी काफ़ी हैं। It means friends, I can conclude कि ये एक बहुत ही कंप्लाइंट टैक्स पेयर हैं और ऐसे टैक्स पेयर के साथ डील करना इट विल बी गुड। हम ऐसे टैक्स पेयर के साथ बिल्कुल डील कर सकते हैं, ऐसे सप्लायर के साथ हम डील कर सकते हैं, इसमें मेरे को कहीं कोई समस्या नजर नहीं आती है। हाँ, अब मान के चलिए अगर इनके प्रोफाइल में हम दोबारा जाते हैं, ये इनका अगर जो प्लेस ऑफ बिजनेस है वो डिफेक्टिव होता, अगर यहाँ पे इनका GST एक्टिव आ रहा है, ये मान लीजिए एक्टिव नहीं आ रहा होता, इन्होंने अगर कंपनी अभी बनाई होती जहाँ पे डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन है, या फिर ये रजिस्टर्ड तो हैं polish, creams, footwear, furniture, floorings ये बेचने के लिए, अब ये मेरे को मेडिसिन्स बेच रहे होते और मेडिसिन्स इनके किसी भी इंपॉर्टेंट जो इनके प्रोफाइल में नहीं आ रही होती तो मैं इनसे बिजनेस नहीं करता। देन अगर ये कंप्लाइंट नहीं होते अपने G S T R one भरने के लिए और G S T R three भी भरने के लिए, तो भी मैं इनके साथ बिजनेस नहीं करता। तो in the end I can conclude कि he is a safe person to deal with. So friends, जैसा आपने देखा कि अभी जो मैंने आपको प्रोफाइल खोल के दिखाया वो एक टैक्स कंप्लाइंट पर्सन का था। He is a good person to deal with और ऐसे पर्सन के साथ डील करने में कहीं कोई दिक्कत नहीं है। फ्रेंड्स, जैसा मैंने अभी आपको बताया कि हमें आइडेंटिफाई कैसे करना है कि फेक सप्लायर कौन है और जेन्युइन सप्लायर कौन है, वो हमने अभी करके देख लिया। अब इंपॉर्टेंट ये है कि कुछ मैंने शॉर्टकट्स बनाए हुए हैं कि हाउ टू आइडेंटिफाई। अगर GST एक्टिव है किसी सप्लायर का, तो it means we can deal with him. अगर एक्टिव नहीं है, it means we are not going to deal with the supplier. Then जैसा आप देख सकते हैं, अगर if he is a regular tax payer then we can deal with him. अगर वो टैक्स पेयर रेगुलर नहीं है, if he is not filing his returns regularly, तो avoid dealing with such person. Friends, this is not a conclusive list, but it will give you a hint कि मेरे को, मेरे को एक आइडिया लग जाता है कि मेरा सप्लायर कैसा है। Then turnover, this is important. अगर उसका टर्नओवर जो उसकी सप्लाई करने वाला है उससे मैच कर रहा है, means if his turnover is good we should deal with him, if his turnover is less we should not deal with him. मेरा कहने का मतलब ये है कि उसने आपको कमिट किया है कि मैं आपको एक करोड़ की सप्लाई दूंगा, लेकिन when you log on to his portal you find कि उसका जो स्लैब है वो अभी बीस लाख से नीचे का है। In that case if his total supply is less than twenty और से फोर्टी एंड ही सेइंग कि उसने आपका पांच सी आर का ऑर्डर प्रोक्योर कर लिया है और आपको हर महीने वो वन सी आर का इनवॉइस इशू कर रहा है, देन यू कैन कंक्लूड कि वो he is not a fit person to deal with. Friends, ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आज हमने लाइव डेमोन्स्ट्रेशन देखा है कि अगर कोई सप्लायर की हमें केवाईसी करनी है तो उसमें क्या इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट हैं जो हमें चेक करने हैं। तो in the end I would just say कि अगर आपको इस पूरे पर्टिकुलर प्रोसेस में कोई प्रॉब्लम है then you can ask me, आप कमेंट बॉक्स में अपनी क्वेरी को रेज कर सकते हैं एंड I will surely reply. इसलिए सजग रहिए दोस्तों और हमेशा अपने सप्लायर की केवाईसी करिए। जब भी आप किसी सप्लायर को अपने प्रोफाइल में ऐड करते हैं उसकी केवाईसी जरूर करिए और ये प्रोसेस साल में आप कम से कम चार बार अपने सारे सप्लायर्स की केवाईसी जरूर करा करिए। With these words, I would like to come to the end of this presentation. Thank you.